ये तो
लेकिन आपको भी करना ज़रूरी है कि भाई ये जो बता रहे हैं गलत बता रहे हैं, कैसे कीजिएगा कन्विंस किसानों को?
ये करेक्ट है, करेंगे, बिल्कुल करेंगे। हमारे 700 पंचायत भी हम कर रहे हैं देश भर में, हर जिले में पंचायत होगी और जगह जगह प्रेस कॉन्फ्रेंस करके और सब जगह जाकर हम ये बता रहे हैं कि देखो इसमें उद्योगपति कहाँ आ गए, उद्योगपति का कोई मुद्दा ही नहीं है। किसान के आज तक जो कांग्रेस के ज़माने में एपीएमसी का जो मॉडल एक्ट बना उसी का ये अच्छा रूप है। दूसरा, जो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग एक्ट कांग्रेस के मुख्यमंत्रियों ने 15 राज्यों में पास किया, वही कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है, ज़्यादा संरक्षण देकर है। तो ये जो है वो बहुत महत्वपूर्ण है। तो हमने नई चीज़ कुछ नहीं की है, वो जो पहले ही थी। अब ये उल्टा बोलेंगे, अपने घोषणा पत्र में एक लिखेंगे, अब उल्टा बोलेंगे। कांग्रेस ने किया तो अच्छा, बीजेपी ने किया तो बुरा, ऐसा तो नहीं हो सकता ना।
लेकिन वो कह रहे हैं हमने तो टिकैत को राजपथ तक आने दिया था 1988 में, कभी उनको उनकी बात रखने से रोका नहीं। आप लोग तो सड़कों पे गड्ढे खोदने लगे कि ये दिल्ली तक ना आ जाएँ, ऐसी दिक्कत क्या है? और वो साथ में ये भी कह रहे हैं कि आप किसानों को माओवादी बता रहे हैं, अपमान कर रहे हैं किसानों का।
नहीं नहीं, ये ये सवाल नहीं है। नहीं नहीं, नहीं कर रहे। देखो दोनों चीजें अलग है। सच्चाई क्या है, किसान किसान है जो हमारे है, लेकिन किसान के आड़ में कुछ लोगों ने शारजील इमाम और इनके रिहाई की मांग करना या किसान आंदोलन का माइक का उपयोग करके ही वो करना और उसके साथ साथ उनके पोस्टर लगाना, ये गलत उपयोग कुछ लोग कर रहे हैं। इससे किसानों को सावधान रहना चाहिए, यही हम कह रहे हैं। लंदन में, न्यूयॉर्क में, कनाडा में, ऑस्ट्रेलिया में प्रदर्शन में खालिस्तान जिंदाबाद के नारे लगना ये दुर्भाग्यपूर्ण है। तो ये किसानों के आंदोलन का गैरवाजबी लाभ लेना, अनुचित लाभ लेने का ये मैटर है और इससे किसानों को सावधान रहना चाहिए, यही हम कह रहे हैं।
सर, अगर किसान संगठनों की आड़ में अल्ट्रा लेफ्ट या खालिस्तानी एलिमेंट अपना खेल खेल रहे हैं, जिसकी जानकारी आपके पास विदेशों तक से आ रही है, तो सरकार सख्ती क्यों नहीं दिखा रही? किस बात का इंतजार कर रही है?
ऐसा है, जहां कार्रवाई की जरूरत होती है वहां सरकार कार्रवाई करती, लेकिन जहां किसान बैठे हैं वहां किसानों को के ऊपर तो उल्टी कोई कार्रवाई।